नमस्कार दोस्तों, साइकोलॉजी की पाठशाला में कल हमने डिस्कस किया था एक इजी बट बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर और उसका नाम था लर्निंग। सीखना किसे कहते हैं, अधिगम किसे कहते हैं। और आज उसी लर्निंग से ही रिलेटेड एक और टॉपिक है जिसका नाम है कंडीशनिंग। आपने सुना होगा अगर आप साइकोलॉजी के स्टूडेंट हो, कंडीशनिंग कि पेवलॉव की एक क्लासिकल कंडीशनिंग है या स्किनर की इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग है, आपने कंडीशनिंग के बारे में जरूर सुना होगा। कंडीशनिंग को कहा जाता है अनुबंधन या अनुबंध आप कह सकते हैं। देखिए, अब इस कंडीशनिंग को समझने के लिए हमें दो चीजों को या दो बातों को समझना पड़ेगा। एक जिसको कहते हैं स्टिमुलस और दूसरे को कहते हैं रिस्पॉन्स। इन दो चीजों को समझना पड़ेगा, स्टिमुलस और रिस्पॉन्स। स्टिमुलस जिसको कहा जाता है उद्दीपक और रिस्पॉन्स जिसको कहा जाता है अनुक्रिया। यह हम बात कर रहे हैं कंडीशनिंग की। कल हमने लर्निंग पढ़ लिया था, आज हम कंडीशनिंग को समझने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन कंडीशनिंग के पहले स्टिमुलस और रिस्पॉन्स को समझें, क्योंकि इन्हीं दोनों से ही कंडीशनिंग डेवलप होती है। अब आप एक बात बताएं कि आप किसकी आवाज सुन रहे हैं? आप कहेंगे मैं विवेक की आवाज सुन रहा हूं। आप कहेंगे कि साइकोलॉजी कौन पढ़ा रहा है, तो आप ये जवाब देंगे कि साहब साइकोलॉजी विवेक पढ़ा रहा है। मतलब यह है कि आप सुन रहे हैं किसी को, चाहे आप विवेक को सुने चाहे और कोई वीडियो सुने, मतलब बिना वीडियो चलाए आप सुन नहीं सकते। वैसे ही अगर मैं अपनी बात करूं कि साहब मैं किसके लिए अपने रिस्पांस दे रहा हूं, मैं क्या कर रहा हूं, तो मैं ये कहूंगा कि मैं कैमरे में अपनी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। कैमरा ही ना हो तो, कैमरा ही नहीं होगा तो क्या मैं ये जो सारी चीजें कर रहा हूं, मैं, मैं इधर उधर मूव कर रहा हूं, मैं बोल रहा हूं, मेरे बॉडी के जो एक्सप्रेशन हैं वो चेंज हो रहे हैं, क्या मैं कर पाऊंगा? तो इसका बड़ा सिंपल सा उत्तर है कि नहीं, मैं नहीं करूंगा। क्यों? क्योंकि मेरे लिए वो स्थिति है ही नहीं कि मैं उसको करूं। आप इसको और समझ लें कि ये बताएं कि आप कोई भी प्रतिक्रिया करते हैं, आपके द्वारा कोई भी व्यवहार किया जाता है, क्या बिना किसी वस्तु, बिना किसी व्यक्ति या बिना किसी परिस्थिति के किया जाता है? आप किसी को हाथ जोड़कर नमस्कार करते हैं, आप किसी को गुड मॉर्निंग कहते हैं, आप किसी को कोई विश करते हैं, कोई व्यक्ति होता है तब विश करते हैं, कोई व्यक्ति होता है तब आप प्रणाम करते हैं। नहीं, आप जा रहे हैं, मन हुआ आपने प्रणाम कर लिया, आप जा रहे हैं, अच्छा हवा में आप गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग कर रहे हैं, ऐसा कर रहे हैं क्या? नहीं।
मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जो हमारा व्यवहार होता है वो किसी वस्तु के लिए होता है, किसी व्यक्ति के लिए होता है, किसी परिस्थिति के लिए होता है। और जो परिस्थिति है जिसके लिए आप व्यवहार कर रहे हो, जो वस्तु है जिसके लिए आप व्यवहार कर रहे हो, जो व्यक्ति है जिसके लिए आप व्यवहार कर रहे हो, उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है उद्दीपक। और अगर और थोड़ा सा टेक्निकल लैंग्वेज में समझ लें कि ऐसी कोई वस्तु, ऐसा कोई व्यक्ति, ऐसा कोई ऑब्जेक्ट, ऐसी कोई स्थिति जो आपके सेंसरी ऑर्गन को स्टिमुलेट करती है, जो आपके सेंसरी ऑर्गन में संवेदना पैदा करती है, और जैसी ही संवेदना पैदा होती है वो मैसेज कहां जाता है? आपकी ब्रेन में जाता है। उन्हें कहा जाता है उद्दीपक, उन्हें कहा जाता है स्टिमुलस। अब अनुक्रिया की बात कर लें। अब इस उद्दीपक के लिए आप क्या करेंगे? आप अनुक्रिया करेंगे, आप रिस्पॉन्स करेंगे। एक किसके लिए? आप सीधी सीधी बात करें कि आप गाड़ी है और गाड़ी में आप बैठ रहे हैं, तो गाड़ी है इसलिए आप बैठ रहे हैं, मतलब जो बैठने की क्या है वो बैठने की आपकी रिस्पॉन्स है, लेकिन गाड़ी है वो आपके लिए स्टिमुलस है। आप किसी से लिफ्ट मांगते तो हवा में नहीं करते, कोई नहीं आ रहा होता आपके तो भैया लिफ्ट दे दे, नहीं, कोई सामने से आ रहा होता है, मतलब वो जो आ रहा है व्यक्ति, वो चाहे मोटरसाइकिल लेके आ रहा हो, चाहे कार लेके आ रहा हो, चाहे कुछ लेके आ रहा हो, वो व्यक्ति आपके लिए स्टिमुलस है, वो मोटरसाइकिल आपके लिए स्टिमुलस है, और आपका इशारा करना लिफ्ट के लिए वो आपकी क्या है, वो आपकी रिस्पॉन्स है। इसे कहते हैं स्टिमुलस, जो परिस्थिति है, जो व्यक्ति है। जैसे मैं आपके लिए स्टिमुलस हूं, क्यों? क्योंकि आप मेरी आवाज सुन रहे हैं। और मेरे लिए स्टिमुलस क्या है? मेरे लिए स्टिमुलस ये कैमरा है जो मुझे रिकॉर्ड कर रहा है। आप एक क्लास की बात करें, जब एक ऑफलाइन क्लास होती है, आप स्कूल जाते होंगे, आप कॉलेज जाते होंगे, तो क्या करते हैं, आपको एक टीचर पढ़ाता है। आप कहेंगे कि साहब यहां टीचर पढ़ा रहा है, वो तो उसकी ड्यूटी है, वो उसकी रिस्पॉन्स है, लेकिन उस सिचुएशन में उसके लिए, उस टीचर के लिए स्टिमुलस क्या है? स्टिमुलस है आप लोग। क्यों? क्योंकि वो आप लोगों को देखकर वो क्लास में पढ़ा रहा है। आप लोग कोई ना है, वो बिल्कुल खाली हो, केवल डेस्क बेंच रखी हो, क्या वो जाके इसी तरह से पढ़ाएगा क्या? नहीं। और ये क्या हुआ, ये एक परिस्थिति की एक टीचर के लिए स्टिमुलस आप होते हैं, इसलिए वो पढ़ाता है, मतलब वो जो पढ़ाना है वो उसकी रिस्पॉन्स है, और जो आप लोग हैं वो स्टिमुलस है। और दूसरी परिस्थिति अब आपके लिए आ जाता हूं कि आप हैं, आपके लिए स्टिमुलस कौन सा है? आप वहां पर बैठे हैं, सुन रहे हैं, किसको? टीचर को। तो टीचर जो है वो आपके लिए स्टिमुलस है, और आप जो सुन रहे हो ऐसा करके बड़े आराम से, आप लिख रहे हो बड़े आराम से, वो क्या है? वो आपकी रिस्पॉन्स है। इसलिए ये स्टिमुलस और रिस्पॉन्स को समझना बहुत जरूरी है।
साहब हम कंडीशनिंग को समझ रहे हैं, स्टिमुलस रिस्पॉन्स को क्यों समझें? अब समझें, अब मैं इसका उत्तर दे रहा हूं कि मैंने स्टिमुलस और रिस्पॉन्स को आपको क्यों समझाया। कंडीशनिंग का मतलब क्या होता है, यहां पर आ जाते हैं कंडीशनिंग के ऊपर। कंडीशनिंग का मतलब क्या होता है, यह होता है association between stimulus and response. अब समझ में आया आपको कि मैंने क्यों स्टिमुलस और रिस्पॉन्स आपको समझाया है कि कंडीशनिंग क्या है। कंडीशनिंग एक एसोसिएशन है किसके बीच, स्टिमुलस और रिस्पॉन्स के बीच। कंडीशनिंग क्या है, एक स्टिमुलस और एक रिस्पॉन्स के बीच की एसोसिएशन है, उसको आप कंडीशनिंग कहते हैं। आप उसको और थोड़ा सा बड़े ही फनी एक एग्जांपल के साथ समझते हैं। आप ये बताएं कि आप अगर लड़के हैं, अगर मेरी बात सुन रहे हैं, अगर आप लड़के हैं तो आप ये बताएं पर्स कहां पर रखते हैं अपना? कोई पॉकेट लेफ्ट पॉकेट में रखता है राइट की तरफ, मतलब बैक की पॉकेट में रखता है राइट की तरफ, या कुछ लोग होंगे जो लेफ्ट की तरफ रखते होंगे, मतलब बैक की पॉकेट में रखते हैं, मतलब पैंट की पीछे की जेब में रखते हैं। अब आप ये बताएं कि पहली बार जब आपने पैंट पहनी थी, पहली बार आपने पर्स रखा था, तो क्या है, पहली बार आपको देखना पड़ रहा होगा, अरे पर्स ठीक से जा रहा है कि नहीं जा रहा है। लेकिन हुआ क्या, लर्निंग कैसे होती है? लर्निंग आप बार बार कहीं भी जाते हैं, पर्स निकालते हैं, पैसे देते हैं, वापस अंदर रख लेते हैं। आपको कोई पैसे देता है, पर्स निकाल, मतलब बार बार आप पर्स निकालने और रखने की क्या कर रहे हैं, प्रैक्टिस करते हैं। बिना प्रैक्टिस के नहीं होता है। अब आपको हो गए पांच साल, किस किसके लिए पर्स आपको रखते हुए पांच साल हो गए, क्या अब आपको देखना पड़ता है जब आपको सब्जी वाले के पास जाते हैं, भैया दस रुपए दो, क्या अब आप क्या करते हैं, आप ऐसे नहीं करते हैं, अरे पर्स कहां गया, अरे पर्स कहां, नहीं, आप सीधे देखते भी नहीं है कि मैं पीछे हाथ डाल रहा हूं जेब में, आप सीधे उस पर्स को ऐसे निकालते हैं, दस रुपए देते हैं और वापस ऐसे ही रख लेते हैं बिना देखे। कैसे बिना देखे रख लिया? ये बिना देखे इसलिए कि पर्स और पर्स को रखने की अनुक्रिया, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, जो आपका पर्स है वो आपका स्टिमुलस है और उस पर्स को रखने की अनुक्रिया बार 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 इसकी प्रैक्टिस हुई। और प्रैक्टिस क्या हुआ? प्रैक्टिस होने के बाद उन दोनों के बीच, मतलब कि पर्स और पर्स को रखने की अनुक्रिया के बीच एक एसोसिएशन डेवलप हो गया। ये क्या है? ये कंडीशनिंग है, मतलब कि आपके पर्स रखने की कंडीशनिंग डेवलप हो गई, इसे ही कहते हैं कंडीशनिंग। आपको और एग्जांपल दें कि आप, आपके घर में मम्मी होंगी, या अगर मान लेते हैं आप शादीशुदा हैं, आप शादीशुदा हैं और आपकी जो वाइफ है उसको पता है कि मेरे जो पतिदेव हैं, जो परमेश्वर हैं, जो भगवान हैं, वो शाम को सात बजे शार्प आ जाते हैं, या कभी-कभी साढ़े सात आ जाते हैं, कभी-कभी आठ आ जाते हैं, भैया घूमने की इच्छा हो तो आठ भी आ सकते हैं।
तो लेकिन आपकी पत्नी को यह पता है कि वो है ना एक स्प्लेंडर प्लस मोटरसाइकिल होती है, उस स्प्लेंडर प्लस मोटरसाइकिल मेरे पतिदेव के पास है और वो उसी को लेकर ऑफिस जाते हैं और उसी को लेकर वो वापस आते हैं और खड़ी करके ऊपर आते हैं, मतलब कि अहमदाबाद में ऊपर तीसरी मंजिल पर रहते हैं। अब उस समय क्या हो रहा है कि अब आप देखिए, पहली बार शादी हुई, पहली बार ही होती है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मतलब शादी हुई और शादी होने के बाद पत्नी ने एक दिन पति गया ऑफिस, दूसरे दिन पति गया ऑफिस, शाम को सात बजे आया, फिर तीसरे दिन, मतलब ऐसे करते करते क्या है, एक कंडीशनिंग डेवलप हुई। किसके लिए? पत्नी के मन में। क्या कंडीशनिंग डेवलप होगी पता है आपको? शाम को लगभग सात साढ़े सात बजते हैं और एक नीचे से एक मोटरसाइकिल की आवाज आती है और नीचे से मोटरसाइकिल का मोटरसाइकिल की आवाज आती है और वो अपनी मम्मी को या अपने बच्चे को कहती है बेटा दरवाजा खोल, पापा आए होंगे। उसने क्या पापा को देखा है कि पापा आ गए? नहीं, पापा को देखा नहीं है। उस मोटरसाइकिल की आवाज ऐसी थी कि जिसके साथ उसकी कंडीशनिंग हो गई कि जैसे ही इस तरह की मोटरसाइकिल की आवाज आती है वो चिंटू के पापा की है, कि साहब चिंटू के पापा आ गए हैं। अब आप ये बताएं, क्या स्प्लेंडर प्लस उस चिंटू के पापा के पास है? हो सकता है उस अपार्टमेंट में जितने लोग रहते हैं उससे पचास लोगों के पास स्प्लेंडर प्लस होगी, लेकिन एक कंडीशनिंग उस पत्नी के मन में, उस मम्मी के मन में डेवलप हो गई कि साहब ये जो आवाज है ये मेरे पति की, ये मेरे बेटे की आवाज है मोटरसाइकिल की। और उसको केवल आभास हो जाता है, जैसी आवाज आती है और दरवाजा खोल के वो तैयार रहती है मदर, पत्नी दरवाजा खोल के तैयार रहती, बच्चों को कहती बेटा दरवाजा खोल दे पापा आए। क्या हुआ? एक कंडीशनिंग डेवलप हुई और कंडीशनिंग के डेवलप होने में क्या हुआ? एसोसिएशन। किसका एसोसिएशन? स्टिमुलस का मतलब क्या है? मोटरसाइकिल की आवाज आ रही है। रिस्पांस का मतलब क्या है? बेटा दरवाजा खोल दे। या रिस्पांस का मतलब क्या है कि अच्छा वो मेरे पतिदेव आ रहे हैं। तो यहां पर यह क्या है? Association between stimulus and response. वैसे ही आपकी लाइफ में 24 आवर्स में बहुत सारी कंडीशनिंग डेवलप होती है, बहुत सारी। आपने कभी अपनी मम्मी को खाना बनाते हुए देखा है? मम्मी क्या करती है, उसके अगर तीन चूल्हे वाला गैस है तो एक में दाल भी है, एक में सब्जी भी है, एक में रोटी भी है, और वो अपने बच्चे को खाना भी खिला रही है, फोन से बात भी कर रही है, पलट भी रही है, ले खाना खा ले, ले आधी रोटी ले ले, दाल ले ले, ले चावल ले ले। एक साथ क्या हो, उसने सब चीजों से कंडीशनिंग डेवलप हो गई है कि उसकी अनुक्रिया, उसकी खाना देने की अनुक्रिया, उसके दाल हिलाने की अनुक्रिया, उसकी रोटी बेलने की अनुक्रिया, और वो जो जितने भी चीजें हैं जिसके साथ वो कुछ कर रही है, चाहे वो चम्मच हो, चाहे वो तवा हो, चाहे वो कुछ और हो, वो सारे के सारे क्या है, वो सारे के सारे स्टिमुलस हैं उसके लिए। और उन सबके साथ उसने अनुक्रिया एक बार की, दो बार की, तीन बार की। अब वो क्या है, अनकॉन्शियसली, मतलब देखे बिना, देखे बिना वो ऐसा नहीं कि बेटे को रोटी देखती तो उसका ध्यान दाल की तरफ भी रहता है, जब वो दाल को देखती है तो उसका ध्यान रोटी सिकने की तरफ भी रहता है, जब वो रोटी सिकती रहती है तो रोटी बेलती भी रहती है। वो क्या हो रहा है, कंडीशनिंग डेवलप हो गई है। इसलिए अब अगर बहुत ही आसान भाषा में आपको कहूं कि कंडीशनिंग क्या है, तो conditioning is a association between stimulus and response. और लर्निंग से क्या होता है, लर्निंग से ही आपकी कंडीशनिंग डेवलप होती है। शुरुआत में क्या है, शुरुआत में आप सीखते हो और सीखने के साथ साथ चीजें क्या एकदम पक्की हो जाती हैं या किसी के साथ जुड़ जाती हैं। अब वो जो जब किसी के साथ जुड़ती है ना, वही चीज कंडीशनिंग है। हम कहते हैं ना, यार तेरी उसके साथ ट्यूनिंग बड़ी अच्छी है। अरे ट्यूनिंग एक बार में नहीं बनी, ट्यूनिंग बनते बनते एक बार, दो बार मिले, तीन बार मिले, चार बार मिले, ट्यूनिंग बन गई, बस वही ट्यूनिंग कंडीशनिंग है। यही है साइकोलॉजी में कंडीशनिंग कि आप क्या करें, उद्दीपक और अनुक्रिया के बीच जो सहचर्य स्थापित होता है उसे अनुबंधन कहते हैं। या मैं कहूं कि कंडीशनिंग क्या है, conditioning is association between stimulus and response. मैं आपको बहुत सारे एग्जांपल्स अभी दे चुका हूं कि कौन सा स्टिमुलस हो सकता है, कौन सा रिस्पॉन्स हो सकता है। तो आज की बात यहीं फिनिश करता हूं, लेकिन आप सोचिएगा जरूर, अपने घर में देखिएगा जरूर और अपनी लाइफ को 24 आवर्स में देखिएगा कि आप में कौन कौन सी कंडीशनिंग डेवलप हुई है। मैं आपको एक हिंट दे देता हूं, आपकी जितनी भी हैबिट्स हैं, चाहे वो गुड हैबिट्स हों चाहे वो बैड हैबिट्स हों, ये दोनों ही हैबिट बिना कंडीशनिंग के डेवलप नहीं हो सकती। कुछ ना कुछ कंडीशनिंग बनी है तभी आपकी गुड हैबिट या बैड हैबिट डेवलप हुई है। आप दूसरी और समझ लें कि आप जो भी कुछ सीखते हो, अगर विवेक ने बोलना सीखा है तो विवेक ने practice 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 कर करके क्या हुआ होगा, उसको एक कंडीशनिंग डेवलप हो गई होगी, उसके हाथ पैरों की कंडीशनिंग। आपने देखा होगा मेरे स्टूडेंट कहते हैं सब सर आप हाथ पैर ज्यादा हिलाते हो। क्या मैं जानबूझकर हाथ पैर हिलाता हूं? नहीं, जानबूझकर नहीं हिलाता हूं। मैं जो कहता हूं, मैं मेरी पूरी बॉडी लैंग्वेज उसके साथ इन्वॉल्व होती है। तो यहां पर क्या हो रहा है, मेरी बॉडी लैंग्वेज और मेरी जो टोन है या जो मेरे जो पढ़ाने की जो शैली है, वो सबके बीच में एक कंडीशनिंग डेवलप हो गई है। तो फाइनली इसको समाप्त करते हैं। कंडीशनिंग क्या होती है? Conditioning is association between stimulus and response. अनुबंधन, जिसको कंडीशनिंग को हिंदी में कहते हैं, उद्दीपक और अनुक्रिया के बीच जो सहचर्य स्थापित होता है उसको हम अनुबंधन कहते हैं। आज की बात यहीं फिनिश करते हैं। कल फिर एक नए टॉपिक पर मुलाकात होगी, क्योंकि कंडीशनिंग अभी एक बहुत बड़ा टॉपिक है और बहुत प्रकार हैं कंडीशनिंग के। तो कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। कभी साइकोलॉजी का वीडियो होगा तो कभी मोटिवेशन का और कभी कोई स्टोरी। देखना मत भूलिएगा। और यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छे अच्छे वीडियो आते हैं, सीखने लायक वीडियो आते हैं और मेरा मोटिवेशन भी बना रहता है कुछ नए वीडियोस पर काम करने के लिए। Thank you, thank you very much.